नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Chandni. Welcome to Hit TV Indian health. कई घरों में एक ही साबुन का इस्तेमाल कई लोग करते हैं। अब जानिए इससे क्या होता है। क्या घर में सभी लोग एक ही साबुन का उपयोग कर रहे हैं? आमतौर पर सभी घरों में चार पांच से ज्यादा लोग होते हैं। कई लोग एक ही वॉशरूम का इस्तेमाल करते हैं। इस समय साबुन का भी प्रयोग किया जाता है। फिर कुछ दिक्कतें आती है। केवल साबुन से नहाने से बैक्टीरिया और अन्य सूक्ष्म जीव पनप सकते हैं। इससे त्वचा रोग, सर्दी जुकाम और अन्य समस्याएं भी होती है। आइए अब देखते हैं कि नहाने के लिए साबुन का इस्तेमाल करते समय किन टिप्सों को फॉलो करना चाहिए। हो सके तो किसी का साबुन इस्तेमाल करना बेहतर है। इससे घर में किसी को छोटी मोटी परेशानी नहीं होती। इससे डैंड्रफ और सौंदर्य संबंधी समस्याएं भी कम हो जाती है। इसलिए किसी के लिए भी बेहतर है कि वह खास साबुन का इस्तेमाल करे। जब कोई समस्या हो, इसी तरह त्वचा की समस्याओं और एलर्जी वाले किसी भी व्यक्ति को उसी साबुन का उपयोग नहीं करना चाहिए। बेहतर होगा कि बड़ों द्वारा इस्तेमाल किया जाने वाले साबुन का इस्तेमाल बच्चों पर ना किया जाए, क्योंकि इस साबुन से वही कीटाणु इस शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। त्वचा से धूल हटाने के लिए स्क्रब तैयार करना। अगर आप भी वही साबुन इस्तेमाल करना चाहते हैं, यदि संभव हो तो उन्हें अलग से उपयोग करना बेहतर है। हालांकि यदि यह संभव नहीं है तो बेहतर होगा कि नहाने के बाद समय-समय पर साबुन को धोकर धूप में छोड़ दे। इसके बाद ही इसका प्रयोग करना चाहिए। यदि संभव हो तो बाथ पाउडर। अगर आपके पास साबुन नहीं है तो आप बेकिंग पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे त्वचा चमकदार हो जाती है। यदि यह आपके द्वारा तैयार नहीं किया गया है तो प्रकृति का उपयोग करना बेहतर है। अगर आपको बाथिंग पाउडर भी मिल जाए तो बॉडी वॉश का इस्तेमाल करने में कोई दिक्कत नहीं है। इस समय बॉडी वॉश को साबुन की तरह इस्तेमाल करना चाहिए। साथ ही हर बार लूफा का इस्तेमाल करने की भी जरूरत नहीं है। इससे त्वचा खुरदरी हो जाती है। कुछ लोग शौचालय जाने के बाद अपने हाथ साबुन से धोते हैं। याद रखें, इसका बजाय हाथ धोना बेहतर है। ये विवरण विशेषज्ञों और अध्ययनों से अनुसार प्रदान किया गए हैं। यह लेख केवल आपकी जानकारी के लिए है। स्वास्थ्य संबंधी किसी भी छोटी मोटी समस्या के लिए सबसे अच्छे तरीका है डॉक्टर से सलाह लेना। निरीक्षण कर सकते हैं। धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले health tips के साथ।